कहीं आपके नाम पे भी कोई फ़र्ज़ी सिम का उपयोग तो नहीं कर रहा है? ये जानने के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, आप घर बैठे ऑनलाइन देख सकते हैं। गवर्नमेंट की अधिकृत वेबसाइट है संचार सारथी। यहाँ पर जाके आप अपना फ़ोन नंबर और वहाँ पे दिया गया कैप्चा डालकर यह देख सकते हैं कि आपके नाम पे कौन-कौन सिम रजिस्टर्ड हैं। अगर उसमें से कोई भी नंबर जो आपका नहीं है उसको आप रिपोर्ट करके ब्लॉक करा सकते हैं। अब जानना कैसे है इस वीडियो में देखें, लेकिन ध्यान ये भी रखना है कि हमें किसी ऐसी फेक वेबसाइट पे नहीं जाना है जिससे हम साइबर अपराध के शिकार हो जाएं। हमें पूरी सावधानी बरतनी है
कि कैसे जानें कि हमारे नाम पर कितने मोबाइल कनेक्शनों की संख्या चालू है। इसको जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक अवश्य देखें। भारत सरकार द्वारा टैफकॉप पोर्टल चालू किया गया। यह पोर्टल आपको यह जानकारी देता है कि आपके नाम पर कितने मोबाइल कनेक्शन चालू हैं। इस पोर्टल का पूरा नाम है धोखाधड़ी प्रबंधन और उपभोक्ता संरक्षण के लिए दूरसंचार विश्लेषण पोर्टल। यह भारत सरकार द्वारा जारी की गई अधिकृत पोर्टल है। इस पोर्टल के माध्यम से आप अपने नाम पर मोबाइल कनेक्शन की सूची देख सकते हैं। अब कैसे देखेंगे उसके लिए आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक अवश्य देखें। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल ब्राउज़र, लैपटॉप या जो आपके पास साधन है उसके ब्राउज़र पर जाकर आपको टैफ कॉप लिखना है। टैफ कॉप लिखने के बाद सर्च करना है। जैसे आपके सामने ऐसा ही कुछ दिखाई देगा। यहाँ पर आपको दिखाई देगा टैफ कॉप कंज्यूमर पोर्टल, जो कि भारत सरकार की अधिकृत पोर्टल है। आपको ध्यान रखना है कि भारत सरकार द्वारा जारी अधिकृत पोर्टल पर ही आपको आना है। जैसे ही हम टैफ कॉप कंज्यूमर पोर्टल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुलकर आएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दर्ज करना है। मोबाइल नंबर आप अपना दर्ज करेंगे। दर्ज करने के बाद आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके द्वारा दर्ज किए गए नंबर पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको इस वाले पेज पर दर्ज करना है। जब आप ओटीपी दर्ज करेंगे तो आपको नीचे वैलिडेट पर क्लिक करना है।
वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज खुलकर आएगा, जहां पर आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। जब आप इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसी सूची दिखाई देगी, जहां पर आपके नाम पर चालू मोबाइल कनेक्शन की सूची दिखाई देगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके नाम पर कितने मोबाइल कनेक्शन चालू हैं। यदि आपको लगता है उपरोक्त सूची में दर्शाए गए मोबाइल नंबर में से आपका मोबाइल नंबर नहीं है जो कि आपके नाम पर चालू है, तो आप उस नंबर की रिपोर्ट भी कर सकते हैं। रिपोर्ट के लिए आपको रिपोर्ट पर क्लिक करना होगा और रिपोर्ट दर्ज हो जाएगी। तो दोस्तों, ऐसी वीडियो के लिए और ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आशा करता हूं कि यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी।